जै भीम जै भारत एक वो अंबेडकर यूग था जब पूरे विश्व के मसीहा बावा साब डॉक्टर भीम राओं अंबेडकर जी ने इस भारत देश का समिदान लिखा था और सोसीतों, वंचीतों, डलीतों, नारी के सम्मान में उन्हें उनका खोया गया सम्मान वापस दिलाया था गुलामी की बेडिया तोड़ी थी पूरे देश को लोकतंतर की डोर में पिरोकर भारत देश को लोकतंतर दिया था सिरफ भारत देश के लिए नहीं सिरफ बाउजन समाज के लिए नहीं पूरे विशो के मसी यहां है बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेड़कर जी परमपुजिये बाबसाब डुक्टर भीम्राव अम्बेडकर जी की जैनती पूरा विशो हर वर्स 14 अप्रेल को मनाता है लेकिन इस साल कोरोना वाइरस जैसी महामारी COVID-19 एक गंभीर विप्दा पूरे मानो जीवन पर आन पड़ी है ये संकट का दोर है जहाँ पूरा विशो परमपुजिये बाबसाब डुक्टर अम्बेडकर जी की जैनती नहीं मना पाएगा ऐसे में पूरे विशो में रहे रहे भाउजन समाज के लोगों की जिम्मेदारिया इस जैनती के परती पहले से ही कहिया दिक बढ़ जाती है हम हर वर्ष बाबसाब अम्बेडकर जी की जैनती पूरे धूमदाम से हर सो उल्लास के साथ मनाते हैं लेकिन इस बार ये दाइरा हमारा बहुत छोटा होगा ये दाइरा हमारा एसास कराएगा हमें कि मानाउता के लिए हमारी जिम्मेदारिया क्या है महुजन समाज के लिए हमारी जिम्मेदारिया क्या है पूरे विशव के लिए पूरे देश के लिए हमारी जिम्मेदारिया क्या है और इन जिम्मेदारियों पर हमें खरा उतरना होगा इन जिम्मेदारियों का एसास हमें अपने दिल के अंदर करना होगा और वो हम तभी कर पाएंगे जब बाबा साब अमबेडकर जी को जिसने नहीं पढ़ा हो वो पढ़ ली जिएगा और पढ़कर बाबा साहब अम्बेडकर जी के बताए गए रस्ते पर बाबा साहब अम्बेडकर जी के बताए गए मिशन पर पूरा जीवन हमें न्युचावर करना होगा क्योंकि आज जो दिया है न वो सिरफ बाबा साब अमबेडकर जी के द्वारा ही हमें दिया गया है वरना हम गंदी नाली के केड़े हुआ करते थे हमें कोई पूछने वाला नहीं था हमारे गले में हंडी हुआ करती थी और हमारे पिछवाडे पर जढ़ू हुआ करती थी आखिर कब तक ये हम रोना रोता रहेंगे अब हमें बाबा साब अमबेडकर जी की सिक्षाओं का उनके विचारों का परचार परसार करना होगा याद रहे सिरफ एक दिन डॉक्टर अमबेडकर जैन्ती के दिन बाबा साब अमबेडकर जी को याद कर लेने भर से आपकी जिम्मेदारिया पूरी नहीं होती है आने वाली 14 अप्रैल 2020 को परम्पुजे बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अमबेडकर जी की एक सो उनतिस वी जैन्ती पूरा देश बना रहा है पूरा विशो बना रहा है सिरफ एक ही दिन परम्पुजे बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अमबेडकर जी को याद करना उनके बारे में बात करना उनके बारे में चर्चाई करना ये बाबा साब अमबेडकर जी के मिशन के साथ दोखा है मेरा मानना है कि ये स्वैम बाबा साब अमबेडकर जी के मिशन के साथ ही दोखा है क्योंकि आप एक दिन याद करेंगे और 365 दिन भूल जाएंगे ऐसा मत करिये ऐसे सपने बावा साब अमबेडकर जी ने नहीं देखे थे आपको पूरे 365 दिल बावा साब अमबेडकर जी के मुमेंट पर काम करना है उनके मिशन पर काम करना है ये याद रहे जो कौम अपना इतियास नहीं जानती वो कौम कभी इतियास नहीं बना सकती है सबी लोग नियवों का पालन करेंगे कोई भी साथी आतिस बाजी नहीं करेंगा बावा साब अमबेडकर जी के मिशन पर चर्चा तो करेंगे लेके अपने घरों से बाहर निकल कर लोकडाउन को नहीं तोड़ेंगे इजिम्मेदारी हम सब की जिम्मेदारी है इन कानुनों का पालन, समिधान का पालन बावा साब अंबेढकर जी की विचारदाराओं का पालन करने के बराज़ है और हाँ एक बात ओर कहूंगा जिन्दिगी में यदि आप बावा साब अंबेढकर जी के मिशन को आगे ना ले जा सको न तो इसे पीछे भी मत जाने देना ऐसा मैं नहीं बोल रहा स्वयम बावा साब अंबेडकर जी ने बोला था और आज अपने ढपली अपना राग अलापने के बज़े आप विचारों को माने आप बावा साब अंबेडकर जी की विचारधारा का जो निर्मान उन्होंने किया हमारे तमाम महापुर्सों की विचारधारा का जो निर्मान हुआ उनका अपरचार परशार करें और खुद में भी अमल करें बावा साब अंबेडकर जी नहीं कहा था सिक्षा उस सेरनी का दूद है जो पिएगा वैधाड़ेगा याद रहे यदि आप मजबूत हैं आप सिक्षित हैं आपका परिवार सिक्षित है तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको काम्याब होने से नहीं रोक सकती ये फैसला आपको लेना होगा ये प्रन आपको करना होगा सबसे पहले आपको अपने परिवार को सिक्षित करना होगा उसके बाद समाज की जिम्मेदारी भी आपके कंदों पर होगी पुरे समाज को सिख्षित करना होगा बबासाब अम्बेडकर जी का पहला मूल मंत्र आप सभी को मिल infect कर सफल बनाना होगा यह करांती है कहने को बहुत अच्छी लगती है बबासाब अम्बेडकर जी की 21 सदी की नीली महाकरांती लेकिन यह माकरांती सिक्षा से ही सफल हो सकती है जब आप अपने परिवार को पूरे समाज को उसके बाद अपने जिला को अपने राज्य को अगर आप सफल कर पाएंगे सिक्षित कर पाएंगे संपुर्ण भाउजन समाज को आप सिक्षित कर पाएंगे तो निश्चे ही पूरा देश सिक्षित होगा देश जातिवाद से मुक्त भी होगा, चुवा छूच से मुक्त होगा, तमाम बिमारियों से मुक्त होगा, जो आज जाती धरम को लेकर पूरे देश को पीछे की दरफ धकेल रही है यह भी हमारे देश के लिए एक हमारा बहुत बड़ा योगदान होगा कि अगर आप सिक्षित होते हैं तो भारत देश का निर्माण होता है भाउजन समाज का निर्माण होता है एक दिल मातर बाबा साब को याद करके आप अपना पला मत जहड़िये आप पूरे 365 देल बाबा साहब के बताए गए मिशन पर काम करें यही उनको सच्ची सरदाजली भी है और यही बाबा साब अमबेडकर जी का सपना भी था आप बाबा साब अमबेडकर जी को सरदाजली अर्पित करेंगे पहले से भी करते आये हैं आप दीप परजुलित करेंगे दिवाली की तरह पहले बाबा साब अमबेडकर जी की जहनती आप मनाते थे लेकिन इस बार आपको लोकडाउन की वज़े से इस गंबीर महामारी की वज़े से अपने घर में सीमित रहना होगा दीप परजुलित करके बावसाब अमबेडकर जी की जैनती मनानी होगी लेकिन क्या इतना भर काफी हैं हमें एक दिन हमारे मसीहा डॉक्टर अमबेडकर जी को दियाद करेंगे लेकिन दूसरे दिन फिर उसी धर्रे पर आ जो की संगर्ष की तरफ इशारा नहीं करता जो की संगर्ष की तरफ इशारा नहीं करता जो की सिक्षीत होने की तरफ इशारा नहीं करता है ये इशारा डॉक्टर अमबेडकर जी का इशारा जो उन्होंने तीन मूल मंत्रों के माध्यम से पूरे भाउजन समाज को दिया है आप उसी कदम पर चले उसी पत पर चल कर आप पूरे भाउजन समाज का भला कर पाएंगे बाबा साब अमबेडकर जी के तीन मूल मंतर थे सिक्षित बनो, संगठित रहो और संगर्ष करो किसी भी कौम के लिए संगर्ष करना, संगठित होना और सिक्षित होना मुख्य धारा में आने के बराबर है ये समानता, स्वतंदरता, न्याय, बंधुतव इस समिधान ने बाबसाब अम्बेडकर जी ने हमें देतो दिया लेकिन क्या आप इसे ले पाएंगे डिपेंड आपके उपर करता है कि आप इसे ले पाएंगे या नहीं ले पाएंगे सबसे पहले आप अपनी कौम को सिक्षित कीजिए एक दिन बाबसाब अम्बेडकर जी को याद करके सिर्फ अपना पला ज़ाडने की कोशिस न कीजिए आप हमेशा 365 दिन बाबसाब अम्बेडकर जी को याद करेंगे उनकी विचारधारा का उनकी सिक्षाओं का परचार परशार करेंगे याद रखना बाबसाब अम्बेडकर जी ने कहा था जो कौम अपना इतिहास नहीं जानती वो कौम कभी इतिहास नहीं बना सकती और ये भी याद रखना हम पर्थमते और अनंते भारतिये हैं हम पहले और अंत में भारतिये हैं सिर्फ भारतिये हैं इस विश्व के परती, मानवत्ता के परती, पूरे भारत देश के परती आपकी कुछ जिम्मेदार्या भी है आप उस देल अगर दस रोटी अपने परिवार के लिए बना रहे हैं तो इसकी संख्या डबल कर दीजिएगा आपके आसपास कोई भूका ना सोई आप उसे खाना के लाइएगा जो साथी सक्षम है भीम सेना का नौन स्टाप लंगर चल रहा है पुरे देश में अम्बेड करवादी साथी और मानवता को मानने वाले साथी चाहे वो किसी भी धर्म से हैं किसी भी कौम से हैं मदद कर रहे हैं उन गरीबों की उन मजलूमों की जो आज इस लोकडाउन और गंभीर मामारी के कारण बोके मरने पर मजबूर है तीन विशेश स्टम्भ है इस देश के लोकतंतर के लेकिन आज इस गंभीर व्युट्टा में जो स्टम्भ है मुख्यतोर पर पुलिस, डॉक्टर और सफाई करमचारी आज पुरे देश की निगाहें उन सभी पर ठिकी होई है हम शेलूट करते हैं देश के डॉक्टर्स को देश की पुलिस को और देश की सफाई करमचारीों को आज उन्ही की बदोलत हमारा पुरा देश संगर्ष कर रहा है आप उन सभी का होसला बढ़ा करें उनको एक नई उर्जा देंगे उनका होसला बढ़ाएंगे एक मिनट की दो मिनट की वीडियो आप स्पेशल सफाई करमचारीों के लिए पुलिस विबाग के लिए और डॉक्टर्स के लिए बनाएंगे और सोशल मीडिया पर डाल देंगे उनका होसला बढ़ाने के लिए ताकि इस गंभीर महमारी से हम जीतेंगे आज नहीं तो कल हम आवश्य जीतेंगे नियमों का पालन करेंगे अपने घर में कैद रहेंगे लेकिन 365 दिन बावा साब अंबेडकर जी के विचारों का हम परशार भी करेंगे ये ध्यान रहें बावा साब डॉक्टर अंबेडकर जी ये नहीं चाहते थे कि आप सिर्फ और सिर्फ स्वैम के बारे में सोचें बावा साब अंबेडकर जी ये चाहते थे कि आप संपुर्म समाज के बारे में सोचें उन्होंने पूरे देश के बारे में सोचा है, देश के बारे में काम किया है, देश के बारे में लिखा है और देश को एक नया गरंथ भी दिया है। देश को नई विचार दिये हैं, देश को पाखडवाद से मुक्त कराया है, देश को चातिवाद से मुक्त कराने के लिए उन्होंने गरंत का निर्माण किया है, उस गरंत का नाम है समिधान, समिधान की रक्षा तभी हूगी, जब आप बावसाबं बेड़कर जी के बताए ग ये जिम्मेदारी पूरे समाज की है, पूरे देश की है, पूरे वर्ल्ड के अंदर जितने भी भहुजन समाज के लोग रहते हैं, वह अपने आप में सक्षम हैं, यदि तो आप इस करोना वाइरस जैसी महमारी के बीच, इस गंभीर स्वास्ते आपातकाल के बीच, उन लोग प्रम्बेड करजी को सच्ची सरदाजली होगी, आप यदि सक्षम नहीं हैं, तो भी आप भारत सरकार के द्वाराब दिये गए नियमों का पालन करते हुए, समिधान का पालन करते हुए, पूरे भारत देश में एक अच्छा अभियाद चलाएंगे, जै भीम, जै भारत, निला सलाम, जै समिता.